हेलो फेरेंज, वेलकम बेक टो मैं चैनल सुबर्मावन स्कूल, आज हम भावल्स और कॉंसोनेंट का कॉंसेप बच्चे को कैसे आसानी से आप दे सके उसके कुछ टीप्स हम आपके साथ स्यार करेंगे और आपके बच्चे सिर्फ आसानी से सिखेगा ही नहीं और हमें साथ इसको याद भी रखेगा तो चलिया सुरू करते हैं ए से जेट तक 26 लेटर्स है इसमें से ए ए आई ओ और ए यू ए फाइब लेटर्स को हम भावल कहते हैं ए फाइब लेटर्स को हम भावल कहते हैं क्या है ए ए आई ओ और यू और आदर्स जो 21 लेटर्स है उसको हम कॉनसोनेंस कहते हैं तो ए भावल और कॉनसोनेंस बच्चको कैसे आसानी से हम जिखाएं जैसे कि बच्चे हमेजा राइम्स पसंद करते हैं तो आप उसे राइम्स के तरह सिखा सकते हैं जैसे कि ए-e-i-o-u ए-e-i-o-y-u इसे तरह आप उसे राइम्स के तरह सिखा सकते हैं और मेरा दूसरा टिप्स यहा है कि बच्चे हमेजा स्टोरी बहुत पसंद करते हैं स्टोरी में बच्चे को बहुत दी इंटरेस्ट हैं तो हमने कुछ एक स्टोरी बनाया दैसे कि A is for ant A is for ant E is for elephant तो ant और elephant दोनो बहुत अच्चे दोस्ट है दे आर वेरी गुट फ्रेंट और दे वेर हैं आईस पर आईस क्रीम दोनो आईस पर आईस क्रीम कारा अथा The flavor of ice cream was O is for orange The flavor of ice cream was O is for orange Ice cream का flavor कैसा था? O is for orange Suddenly rain स्टार्टे दे ओपेन अब बीक E is for umbrella Ant got under it Suddenly bodies आगया तो दोनो ने अंब्रिला के अंदर आगया मैंने फिर इक बार स्टोरी को सनागा A is for ant and is for elephant They are very good friends They were having ice for ice cream The flavor of ice cream was O is for orange Ice cream का flavor था? Orange Suddenly rain स्टार्टे दे ओपेन अब बीक E is for umbrella Ant got under it दोनो ने अंब्रिला के अंदर चलागया This is vowel story तो इसी तरह आप बच्चो को स्टोरी सुना कर भावल सिखा सकते है और वो भी आसाने से सिख जाएगा तो वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को किलिक कर दीजिए ऐसी helpful वीडियो आपको मिल सागे थैंक्स पर वाचिंग